Hello students, welcome to Atulya Defence School. आज हम डिस्कस कर रहे हैं all India Sainik school entrance exam 2020 class ninth का क्वेश्चन पेपर जो कि फिफ्थ जनवरी 2020 को हुआ है। आज मैं पार्ट थ्री डिस्कस करूंगी। पा, दो पार्ट मैं ऑलरेडी पिछले दो वीडियोस में मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, उसमें मैंने एट एट क्वेश्चंस डिस्कस करे हैं। अभी ये हमारा लास्ट पार्ट होगा, इसमें मैं रेस्ट जो भी बचे हुए हमारे क्वेश्चन है वो डिस्कस करूंगी। So let's start with our question session. पहला क्वेश्चन है which one does not belong to the group. हमें दिया हुआ sixty three, sixty five, eighty four, ninety one. इसमें से कौन सा है जो इस ग्रुप को बिलोंग नहीं करता। अगर हम क्लियरली देखें सिक्सटी थ्री, सिक्सटी फाइव और नाइन्टी वन ये हमारे ओड नंबर्स हैं और एटी फोर जो है हमारा इवन नंबर है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, that would be C. Next question है which square should replace the question mark. अब इस जगह पर क्या आएगा, हमने वो करना है। इस क्वेश्चन को करने के लिए दो रूल्स फॉलो होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। तो अब हम अगर हॉरिजॉन्टल देखें तो three stars, two stars, then four stars, इनके एडिशन करेंगे तो हमारे नाइन बन जाएगा। Then next में four star, then again four stars और लास्ट में one star. Four plus four plus one, again इसकी भी एडिशन नाइन बन रही है, that means last वाली रो की भी हमारी नाइन ही बनेगी। टू एंड थ्री, तीन और दो पाँच होते हैं, यानी कि हमने अब वो देखना है, ऑप्शन देखना है जिसमें चार स्टार है। अगर हम यहाँ क्लियरली देखें तो हमारा जो डी ऑप्शन है इसमें चार स्टार है, सो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। अब ये हमारा डायरेक्शन का क्वेश्चन है, ये आपको मैं डायग्राम की हेल्प से समझाऊंगी तो ही समझ में आएगा। ठीक है जी, ये हमने डायरेक्शन का हमने बना लिया है, डायरेक्शन बना लिया नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। अब हम एक एक करके लाइन पढ़ते हैं। Village W is twenty kilometres to the north of village X. X के एक्स का नॉर्थ ये हो गया, एक्स के नॉर्थ में विलेज डब्ल्यू है जो कि ट्वेंटी किलोमीटर्स है, ये ट्वेंटी किलोमीटर्स मैंने लिख दिया और ये एरो बना दिया नॉर्थ के साइड का। नेक्स्ट लाइन रीड आउट करते हैं। Village Y is eighteen kilometre to the east of village X. Village जो एक्स है उसके एटीन किलोमीटर विलेज वाई है ईस्ट में। तो हम मैंने ये साइन बना दिया, ठीक है जी, एरो आप देख रहे होंगे, ईस्ट की साइड मैंने एरो बना दिया और एटीन किलोमीटर्स। Then हमारी लाइन है village Z is twelve kilometres to the west of village W. अब ये हमारा विलेज डब्ल्यू है, जो जेड है इसके वेस्ट में है, ठीक है, ट्वेल्व किलोमीटर्स, ये एरो बना दिया। अब उन्होंने कहा है if Manu starts from village Y, Manu इस विलेज से स्टार्ट कर रहा है, ठीक है जी, and goes to village Z, उसको विलेज जेड पे जाना है, किसके थ्रू, विया विलेज डब्ल्यू। तो हमने ये बताना in which direction is he from starting point, वो स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शन में है, वो यहाँ से चल रहा है, यहाँ से यहाँ जाएगा, then उसके बाद वो यहाँ जाएगा। अब हम यहाँ देखें ये नॉर्थ है, ये वेस्ट है, ठीक है, तो ये बीच की पोजीशन क्या होगी, नॉर्थ वेस्ट, सिंपल। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, A, that is north west. If the seventh day of month is 3 days earlier than Friday, what day will it be on the 19th day of the month? Explanation देखते हैं इसकी। सिंपल, हमारा जो सातवां दिन है मंथ का वो कौन सा है, is 3 days earlier than Friday, यानी कि फ्राइडे से 3 डेज पहले का है सातवां दिन। ठीक है, फ्राइडे से 3 दिन पहले कौन से हो गए, थर्सडे, वेडनेसडे, ट्यूसडे, यानी कि सेवन्थ जो डेट है मंथ की उस, उस दिन हमारा क्या हो गया, ट्यूसडे हो गया। अब हमें ये पता चल गया कि 7 को हमारा ट्यूसडे है, तो that means 7 से जो नेक्स्ट वीक आएगा यानी कि 14 डेट होगी, 14 को भी हमारा ट्यूसडे होगा। अब उन्होंने क्या कहा है कि 19 को क्या होगा, देन अगर हमारा 14 को ट्यूसडे, 15 को हमारा वेडनेसडे होगा, 16 को थर्सडे, 17 को फ्राइडे, 18 को सैटरडे और 19 को हमारा क्या हो जाएगा, Sunday. So our correct option will be B. Dear students, ये हमारा WHATSAPP नंबर दिया हुआ है, आपको कुछ भी क्वेरी हो वीडियो से रिलेटेड, क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ भी आपको पूछना हो तो आप इस हमें WHATSAPP कर सकते हैं। और स्कूल के रिगार्डिंग भी कोई इन्फो अगर आपको लेनी है तो, तो भी आप हमें WHATSAPP कर सकते हैं, आप हमें कॉल भी कर सकते हैं इसी नंबर पे। ये हमारा लाइक बटन है, आप देख सकते हैं कि हम जो भी ये काम कर रहे हैं, जो भी ये क्वेश्चंस हम पीपीटीज लेके आ रहे हैं, आंसर कीज आपके लिए लेके आ रहे हैं, आपको ये अच्छी लग रही हैं कि नहीं लग रही हैं, वो हमें इस बटन के माध्यम से पता चलेगा। अगर आप हमारे वीडियोस को लाइक करते हो तो हमें समझ में आएगा कि आपको हमारा काम पसंद आ रहा है। और एक चीज़ और, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि डेली जो भी हमारी वीडियोस डल रही हैं वो टाइमली आपको मिलती रहें नोटिफिकेशन के थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गौरव सेड टू तरुण, ये हमारा that boy playing with the football is younger of two brothers of the daughter of my. अगर हम क्लियरली देखें तो ये ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। अगेन इसका भी डायग्राम के बिना आपको नहीं समझ आएगा, हम एक बार इसको डायग्राम को देखते हैं। ये हमारा डायग्राम बना हुआ है, ठीक है जी। अब ये बना कैसा है ये देखते हैं। गौरव तरुण को कहता है कि जो बॉय फुटबॉल खेल रहा है वो यंगर है ऑफ द टू ब्रदर्स, दो भाइयों में से छोटा है, of the daughter of my father's wife, my father's wife यानी कि गौरव की फादर और वाइफ, उसका हम डायग्राम बनाते हैं। सिर्फ हमने इतनी लाइन देखनी है, ऑफ my father's wife. कैसे बनेगा, गौरव उस, उनका बेटा है, फादर सेकंड जनरेशन, ये फर्स्ट जनरेशन होगी। फादर्स की ये मैंने वाइफ बना दिया है, ठीक है, that means मेरे पिता की बीवी, यानी कि गौरव की जो ये है वो मम्मी होगी, ये दोनों आपस में हस्बैंड वाइफ हो गए। डायरेक्ट हस्बैंड वाइफ नहीं लिखा हुआ इसलिए मैंने डबल साइन नहीं लगाया। जनरली हस्बैंड वाइफ का जो होता है टू लाइन से ही डिनोट होता है। देन नेक्स्ट हम चलते हैं, is the younger of two brothers of the daughter of my father's wife. उनकी मेरे फादर की जो वाइफ है उनकी डॉटर भी है, वो हमने बना दिया है और वो यंगर है, ठीक है। ये ये हमारा बॉय हो गया, यानी कि ये दोनों हस्बैंड वाइफ हो गए, ये उनके बच्चे हो गए तीनों के तीन, ठीक है। अब उन्होंने कहा है कि उस बॉय का गौरव से क्या रिलेशन है, दैट मीन्स ये जो बॉय है ऑब्वियस सी बात है इसका क्या हो जाएगा, ब्रदर हो जाएगा, ठीक है जी। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा B. Next question, study the following arrangement of the English alphabets and answer the question given below. ये हमें कुछ अल्फाबेट्स दिए हुए हैं, अल्फाबेटिकल सीरीज का क्वेश्चन है ये हमारा। इन्होंने क्वेश्चन पूछा which of the following pairs of letters has and many letters between them in the above arrangement as there are between them in the English alphabet. Simple language में मैं सिंपल लैंग्वेज में मैं बात करूं तो इन्होंने ये कहा है जो ऊपर लेटर्स दिए हुए हैं और जो इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकली लेटर्स हैं, और हमें ये चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, ऐसा कौन सा इनमें से ऑप्शन है जो कि ऊपर जो लेटर्स दिए हुए हैं उनमें भी सेम ही डिफरेंस होना चाहिए और जो एक्चुअल में है वो भी सेम होना चाहिए। अगर हम ध्यान से देखें, अगर हम लास्ट से शुरू करें, जो हमारा एम ओ है, अगर हम ऊपर देखें जो इन्होंने दिए हुए हैं एम, एम के बीच में एक लेटर है एंड then ओ है, एम ओ। अब हम इंग्लिश अल्फ़ाबेट की बात करें, जो एम है, एम और ओ के बीच में एक ही लेटर आता है, दैट इज एन, यानी कि ऊपर भी एक लेटर आ रहा है और एक्चुअल जो इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकली उसमें भी एक ही एक ही आ रहा है, तो दैट मीन्स हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो एम ओ हो जाएगा। सिंपल। बाकी जो जितने भी हैं E L, L S, A I, इन सब में या तो किसी में ज़्यादा लेटर्स हैं या किसी में कम लेटर्स हैं। सो हमारा correct option will be D. A solid cube of each side 4 centimeter has been painted all faces. एक क्यूब है हमारा फोर, जिसकी साइड 4 सेंटीमीटर है, उसको सारे तरीके से पेंट कर देगा, उसको painted all the faces. If it is then cut into cubical blocks और ईच ऑफ साइड 2 सेंटीमीटर। अगर हम उसको कट कर देते हैं, क्यूबिकल ब्लॉक्स बना देते हैं उसके छोटे छोटे, ठीक है जी, तो जिसकी हमें साइड दी हुई है 2 सेंटीमीटर। अब इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। अगर हम मैथमेटिकली इस क्वेश्चन की बात करें तो ये बहुत लंबा चला जाएगा। पहले हम वॉल्यूम ऑफ बड़े वाले क्यूब का निकालेंगे, four into four into four into four, यानी कि 4 का क्यूब 64। देन हम फिर छोटे वाले का इसका क्यूब निकालेंगे two into two into two eight. Then हम डिवाइड करेंगे। तो हम जैसे कि कॉम्पिटिटिव के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हम शॉर्ट ट्रिक ही फॉलो करेंगे, तो मैं आपको शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से समझाती हूँ। ये हमें 4 सेंटीमीटर दिया हुआ है, इसका हम 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 आ जाएगा। अब हम इसी 2 का क्यूब करेंगे। नाउ वी विल डू, क्योंकि उन्होंने हमें हमारे से क्या पूछा, how many cubes are there in all of edge 2 centimetre, तो कितने बन जाएंगे, 2 का क्यूब हमारा 8 होता है, तो जो 8 है हमारा करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट सेम क्वेश्चन है क्यूब का ही, उसमें इन्होंने क्वेश्चन दूसरा पूछा, उन अब इन्होंने क्वेश्चन पूछा how many cubes have no face painted, कोई भी फेस पेंटेड नहीं है। अब हमने वो बताना है ऐसे कितने क्यूब है जिसका कोई भी फेस पेंटेड नहीं। इसका एक फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला देखिए, इसका फॉर्मूला होता है no face painted is equal to zero face, यानी कि कोई भी फेस हमारा पेंटेड नहीं है। एन माइनस टू का होल क्यूब इसका फॉर्मूला होता है, ये याद रखना आप हमेशा। और यहाँ पर हमें जो एन दिया हुआ है वो टू दिया हुआ है, ठीक है जी। टू माइनस टू का क्यूब क्या हो जाएगा, टू और टू प्लस का टू और माइनस का टू जीरो हो जाएगा। जीरो का क्यूब क्या होता है हमारा, जीरो, सिंपल। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, A option is a correct answer. Next, अब इसी में इनने पूछा how many cubes have only one face painted, ऐसे कितने क्यूब्स हैं कि जिनका सिर्फ एक ही फेस पेंटेड होगा। अगेन इसको भी हम, ये फॉर्मूला है, फॉर्मूले की हेल्प से करेंगे। वन फेस पेंटेड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एन माइनस टू का होल स्क्वायर। ये भाई ये बाय मिस्टेक हो गया, ये होल स्क्वायर है, एन माइनस टू का होल स्क्वायर इंटू सिक्स। अब यहाँ पर हमें एन जैसे कि टू दिया हुआ है, टू सेंटीमीटर है, तो टू माइनस टू अगेन जीरो का स्क्वायर, ठीक है, जीरो का स्क्वायर हमारा जीरो होगा और उसको अगर हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो भी जीरो हो जाएगा। तो अगेन इसका आंसर जो हमारा है वो जीरो हो जाएगा। यहाँ पर हमारे पार्ट थ्री के क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। Class 9 का क्वेश्चन पेपर आपका पूरा कंप्लीट हो गया है। फिर भी आपको कोई क्वेरी है तो हमारा ये WHATSAPP नंबर दिया हुआ है, आप इस पे हमें WHATSAPP कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कुछ भी आपके DOUBTS हैं, ठीक है। और ये हम प्लेटफॉर्म्स हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं ये, इन प्लेटफॉर्म्स पे आप हमें फॉलो कर सकते हो। यहाँ पर आप यूट्यूब पे आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, एफबी पे पेज को लाइक कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे आप हमें, पिंटरेस्ट पे आप गूगल पे जाओगे तो वहाँ सर्च करोगे आपको हमारा दिखेगा और फिर वहाँ पर आप अपना फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हो, वो हम आपके एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है जी। और ऐसे आप लिंक्डइन पे भी आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो। Thank you guys for watching this video and have a nice day.